च एक सौ सत्ताईस अर्जुन के फोन पर लड़की। अब तक आप लोगों ने पढ़ा। सिमी के घर छोड़ने चला जाता है और विक्रांत अर्जुन के साथ ही अर्जुन के घर के लिए निकल जाता है और कुछ ही देर में सभी लोग शेखावत मेंशन पहुंच जाते हैं। अर्जुन चाहत को अपने साथ शेखावत मेंशन ले आया था, जहां पर गायत्री, शालिनी और अजीत सिंह शेखावत रहते थे। सही मायनों में चाहत आज अपने ससुराल में आई थी, जहां पर उसे अपनी एक साथ और ससुर मिलने वाले थे और मेंशन भी बहुत बड़ा था जो चाहत का सही महीना में ससुराल था। और यहां पर चाहत की गलतियों को सुधारने वाली उसकी मां मुस्कान उसके साथ नहीं थी। चाहत को सब कुछ खुद ही संभालना था। अब आगे अर्जुन तो सभी को अपने साथ लेकर जल्दी वापस आ गया था, लेकिन अभी अजीत, गायत्री और शालिनी झांसी से वापस नहीं आए थे, इसीलिए चाहत आज बिल्कुल घर पर अकेली थी। अर्जुन तो ऑफिस चला गया था अपने काम की वजह से, क्योंकि अर्जुन की बहुत सारी मीटिंग थी जो अभी पेंडिंग पड़ी हुई थी और अर्जुन का बहुत सारा काम भी अर्जुन के न होने की वजह से पेंडिंग हो गया था। इसीलिए अर्जुन को अपना बहुत सारा काम खत्म करना था और कुछ मीटिंग्स भी अटेंड करनी थी, इसीलिए अर्जुन झांसी से आते ही ऑफिस के लिए निकल गया था। चाहत घर में अकेली थी और चाहत अपने कमरे में अब सारे सामान को एडजस्ट कर रही थी। चाहत बैग में से सारा सामान निकालकर अलमारी में एडजस्ट कर रही थी। चाहत कभी शेखावत मेंशन नहीं आई थी और ना ही चाहत में अर्जुन का शेखावत मेंशन का कमरा देखा था और चाहत आज पहली बार अर्जुन के उसे कमरे में आई थी जिसमें अर्जुन हमेशा से रहता था, क्योंकि चाहत की शादी के बाद अर्जुन चाहत को अपने फार्म हाउस पर ले गया था। लेकिन आज चाहत असल में अर्जुन के घर में थी और अर्जुन के कमरे में थी। अर्जुन का कमरा वाइट और ग्रे कॉम्बिनेशन का था। कमरे की सारी चीज़ बहुत ही लग्जरियस और क्लासिक थी। अर्जुन का कमरा जितना सिंपल था उतना क्लासी भी था और चाहत को अर्जुन का कमरा बहुत ही शानदार लग रहा था, लेकिन चाहत को अर्जुन के कमरे का कलर बहुत ही बोरिंग लग रहा था। लेकिन चाहत जानती थी अर्जुन का टेस्ट ऐसा ही है और जाहिर सी बात है अर्जुन का कमरा है तो अर्जुन ने अपनी पसंद से ही बनवाया होगा और इसमें चाहत कुछ भी नहीं कर सकती थी। वैसे फार्म हाउस में भी अर्जुन के कमरे का कलर ब्लैक और ग्रे ही था, लेकिन चाहत को लगा था कि शायद शेखावत मेंशन में अर्जुन के कमरे का कलर कुछ और होगा, लेकिन यहाँ पर भी वही कलर कॉम्बिनेशन था, इसीलिए चाहत को कुछ भी नया महसूस नहीं हो रहा था। लेकिन फिर चाहत सोचती है कि क्यों ना आज पूरा शेखावत मेंशन घूम लिया जाए। चाहत इसीलिए शेखावत मेंशन की सैर करने के लिए निकल जाती है। शेखावत मेंशन बहुत ही बड़ा मेंशन था और बहुत ही खूबसूरत भी था।
मेंशन बहुत ही बड़ा था तो इसीलिए चाहत बहुत ही ज़्यादा थक जाती है। पूरे मेंशन को देखते देखते अब चाहत को थकान महसूस होने लगी थी तो चाहत अपने कमरे में जाकर आराम करने के बारे में सोचते हैं। इसीलिए चाहत जल्दी से अपने कमरे में पहुंचती है और बिस्तर पर जाकर लेट जाती है। कुछ ही देर में चाहत को नींद भी आ जाती है और चाहत नींद की आगोश में चली जाती है और कब चाहत को दोपहर से शाम हो जाती है चाहत को पता ही नहीं चलता। चाहत जब शाम के वक्त अंगड़ाई लेते हुए बिस्तर से उठती है तो भी चाहत का ध्यान घड़ी पर जाता है और शाम के छह बजे का वक्त देखकर चाहत की आंखें हैरानी से बड़ी हो जाती है, जहां जल्दी से वॉशरूम की तरफ जाते हुए कहती है, हे महादेव, मैं इतनी गहरी नींद में कैसे सो सकती हूँ? दोपहर से शाम हो गई और मुझे पता ही नहीं चला। कुछ ही देर में वो घर भी आ जाएंगे और मैंने अभी तक खाना नहीं बनाया है। वैसे भी उनका गुस्सा हमेशा नाक पर रखा रहता है और शहद खाना ना मिला टाइम पर तो मुझे ही ना खो जाए। चाहत जल्दी से तैयार होकर किचन में पहुंचती है और फिर जल्दी जल्दी खाना बनाने लगती है। जब तक शाम के आठ बजाते हैं चाहत सारा खाना बनाकर तैयार कर देती है। चाहत पूरे खाने को डाइनिंग टेबल पर लगा देती है और अर्जुन के आने का इंतजार करने लगती है। अर्जुन का इंतजार करते हुए चाहत सोफे पर बैठ जाती है। काफ़ी देर तक इंतजार करने पर जब अर्जुन नहीं आता तो चाहत कुछ देर के लिए टीवी ऑन कर लेती है और टीवी पर न्यूज़ देखने लगती है। न्यूज़ देखते देखते भी चाहत बोर हो जाती है, लेकिन अभी तक अर्जुन नहीं आया था। चाहत घड़ी में देखती है तो साढ़े नौ चुके थे, लेकिन अर्जुन का कुछ आता पता नहीं था। चाहत अपना फोन निकलती है और अर्जुन को कॉल करने के बारे में सोचती है, लेकिन फिर चाहत अपने मन में कहती है, कॉल करूं या ना करूं, कर ही लेती हूं, काम से कम पता तो चल जाएगा कि कितनी देर में आने वाले हैं। च एक सौ सत्ताईस अर्जुन के फ़ोन पर लड़की। अब तक आप लोगों ने पढ़ा। सिमी के घर छोड़ने चला जाता है और विक्रांत अर्जुन के साथ ही अर्जुन के घर के लिए निकल जाता है और कुछ ही देर में सभी लोग शेखावत मेंशन पहुंच जाते हैं। अर्जुन चाहत को अपने साथ शेखावत मेंशन ले आया था, जहां पर गायत्री, शालिनी और अजीत सिंह शेखावत रहते थे। सही मायनों में चाहत आज अपने ससुराल में आई थी, जहां पर उसे अपनी एक साथ और ससुर मिलने वाले थे और मेंशन भी बहुत बड़ा था जो चाहत का सही महीना में ससुराल था। और यहां पर चाहत की गलतियों को सुधारने वाली उसकी मां मुस्कान उसके साथ नहीं थी।
चाहत को सब कुछ खुद ही संभालना था। अब आगे अर्जुन तो सभी को अपने साथ लेकर जल्दी वापस आ गया था, लेकिन अभी अजीत, गायत्री और शालिनी झांसी से वापस नहीं आए थे, इसीलिए चाहत आज बिल्कुल घर पर अकेली थी। अर्जुन तो ऑफिस चला गया था अपने काम की वजह से, क्योंकि अर्जुन की बहुत सारी मीटिंग थी जो अभी पेंडिंग पड़ी हुई थी और अर्जुन का बहुत सारा काम भी अर्जुन के न होने की वजह से पेंडिंग हो गया था। इसीलिए अर्जुन को अपना बहुत सारा काम खत्म करना था और कुछ मीटिंग्स भी अटेंड करनी थी, इसीलिए अर्जुन झांसी से आते ही ऑफिस के लिए निकल गया था। चाहत घर में अकेली थी और चाहत अपने कमरे में अब सारे सामान को एडजस्ट कर रही थी। चाहत बैग में से सारा सामान निकालकर अलमारी में एडजस्ट कर रही थी। चाहत कभी शेखावत मेंशन नहीं आई थी और ना ही चाहत में अर्जुन का शेखावत मेंशन का कमरा देखा था और चाहत आज पहली बार अर्जुन के उसे कमरे में आई थी जिसमें अर्जुन हमेशा से रहता था, क्योंकि चाहत की शादी के बाद अर्जुन चाहत को अपने फार्म हाउस पर ले गया था। लेकिन आज चाहत असल में अर्जुन के घर में थी और अर्जुन के कमरे में थी। अर्जुन का कमरा वाइट और ग्रे कॉम्बिनेशन का था। कमरे की सारी चीज़ बहुत ही लग्जरियस और क्लासिक थी। अर्जुन का कमरा जितना सिंपल था उतना क्लासी भी था और चाहत को अर्जुन का कमरा बहुत ही शानदार लग रहा था, लेकिन चाहत को अर्जुन के कमरे का कलर बहुत ही बोरिंग लग रहा था। लेकिन चाहत जानती थी अर्जुन का टेस्ट ऐसा ही है और जाहिर सी बात है अर्जुन का कमरा है तो अर्जुन ने अपनी पसंद से ही बनवाया होगा और इसमें चाहत कुछ भी नहीं कर सकती थी। वैसे फार्म हाउस में भी अर्जुन के कमरे का कलर ब्लैक और ग्रे ही था, लेकिन चाहत को लगा था कि शायद शेखावत मेंशन में अर्जुन के कमरे का कलर कुछ और होगा, लेकिन यहाँ पर भी वही कलर कॉम्बिनेशन था, इसीलिए चाहत को कुछ भी नया महसूस नहीं हो रहा था। लेकिन फिर चाहत सोचती है कि क्यों ना आज पूरा शेखावत मेंशन घूम लिया जाए। चाहत इसीलिए शेखावत मेंशन की सैर करने के लिए निकल जाती है। शेखावत मेंशन बहुत ही बड़ा मेंशन था और बहुत ही खूबसूरत भी था। मेंशन बहुत ही बड़ा था तो इसीलिए चाहत बहुत ही ज़्यादा थक जाती है। पूरे मेंशन को देखते देखते अब चाहत को थकान महसूस होने लगी थी, तो चाहत अपने कमरे में जाकर आराम करने के बारे में सोचते हैं। इसीलिए चाहत जल्दी से अपने कमरे में पहुंचती है और बिस्तर पर जाकर लेट जाती है। कुछ ही देर में चाहत को नींद भी आ जाती है और चाहत नींद की आगोश में चली जाती है और कब चाहत को दोपहर से शाम हो जाती है चाहत को पता ही नहीं चलता। चाहत जब शाम के वक्त अंगड़ाई लेते हुए बिस्तर से उठती है तो भी चाहत का ध्यान घड़ी पर जाता है और शाम के छह बजे का वक्त देखकर चाहत की आंखें हैरानी से बड़ी हो जाती है, जहां जल्दी से वॉशरूम की तरफ जाते हुए कहती है, हे महादेव, मैं इतनी गहरी नींद में कैसे सो सकती हूँ। दोपहर से शाम हो गई और मुझे पता ही नहीं चला। कुछ ही देर में वो घर भी आ जाएंगे और मैंने अभी तक खाना नहीं बनाया है। वैसे भी उनका गुस्सा हमेशा नाक पर रखा रहता है और शहद खाना ना मिला टाइम पर तो मुझे ही ना खो जाए। चाहत जल्दी से तैयार होकर किचन में पहुंचती है और फिर जल्दी जल्दी खाना बनाने लगती है। जब तक शाम के आठ बजाते हैं, चाहत सारा खाना बनाकर तैयार कर देती है। चाहत पूरे खाने को डाइनिंग टेबल पर लगा देती है और अर्जुन के आने का इंतजार करने लगती है। अर्जुन का इंतजार करते हुए चाहत सोफे पर बैठ जाती है। काफ़ी देर तक इंतजार करने पर जब अर्जुन नहीं आता तो चाहत कुछ देर के लिए टीवी ऑन कर लेती है और टीवी पर न्यूज़ देखने लगती है। न्यूज़ देखते देखते भी चाहत बोर हो जाती है, लेकिन अभी तक अर्जुन नहीं आया था। चाहत घड़ी में देखती है तो साढ़े नौ चुके थे, लेकिन अर्जुन का कुछ आता पता नहीं था। चाहत अपना फ़ोन निकलती है और अर्जुन को कॉल करने के बारे में सोचती है, लेकिन फिर चाहत अपने मन में कहती है, कॉल करूं या ना करूं, कर ही लेती हूं, काम से कम पता तो चल जाएगा कि कितनी देर में आने वाले हैं। धीरे से कमरे के अंदर आता है और फिर अपना सारा सामान सोफे पर रखकर वॉशरूम में चला जाता है। अर्जुन थोड़ी देर बाद फ्रेश होकर वापस कमरे में आता है और बिस्तर पर जाकर चाहत की साइड में लेट जाता है और चाहत की कमर पर हाथ रखकर चाहत को खुद से चुप कर लेता है। चाहत को अपनी बाहों में लेकर अर्जुन भी सो जाता है। अगली सुबह चाहत की आंखें अपने समय पर खुल जाते हैं। चाहत अंगड़ाई लेते हुए जैसे ही खुद को हिलाने की कोशिश करती है तो चाहत खुद को हिला नहीं पाती और चाहत अपने आप को किसी की मजबूत बाहों में झगड़ा हुआ महसूस करती है। चाहत जब अपनी नज़र घुमाकर देखती है तो अर्जुन ने चाहत को अपनी बाहों में पूरी तरह से कैद कर रखा था। अर्जुन का चेहरा देखकर चाहत को रात की बात याद आती है, जब चाहत अर्जुन का इंतजार कर रही थी और अर्जुन को बहुत कॉल करने के बाद भी जब अर्जुन ने फ़ोन नहीं उठाया था और जब अर्जुन का फ़ोन किसी लड़की ने उठाया था और लड़की की बातें सुनकर चाहत को फिर से अर्जुन पर गुस्सा आने लगता है। चाहत रात की बातें याद करती है जब अर्जुन का फ़ोन किसी लड़की ने उठाया था। जिस लड़की ने अर्जुन का फ़ोन उठाया था वह लड़की अर्जुन की पर्सनल सेक्रेटरी थी, जो पोजीशन चाहत की हुआ करती थी।
अर्जुन ने वह पोजीशन किसी और को दे दी थी। पहली बात इसी से ही चाहत गुस्से में आ गई थी। लड़की ने अर्जुन के फ़ोन पर वाइफ लिखा हुआ देख लिया था तो लड़की को पता था कि इस वक्त अर्जुन सर की बीवी का कॉल आ रहा है, इसीलिए उस लड़की ने बहुत ही रिस्पेक्ट ली। चाहत से बात करी थी और जब चाहत ने कहा था कि उसे अर्जुन से बात करनी है तो लड़की मीटिंग हॉल में अर्जुन का फ़ोन लेकर चली गई थी और फिर अर्जुन ने बिना अपनी सेक्रेटरी की बात को सुने उसे पर बहुत गुस्सा किया था और अर्जुन की सारी बातें चाहत ने सुन ली थी। चाहत को अर्जुन पर बहुत गुस्सा आया था और उसे लड़की के लिए बहुत बुरा लगा था क्योंकि पूरी मीटिंग के सामने अर्जुन ने उसे लड़की की बहुत इंसल्ट कर दी थी, इसीलिए चाहत को बहुत ही बुरा फील हुआ था। चाहत गुस्से से अर्जुन का पैर अपने पैरों के ऊपर से हटाती है और फिर अर्जुन का हाथ अपनी कमर से हटा देती है। चाहत अर्जुन को अपने आप से पूरी तरह अलग कर देती है और फिर बिस्तर से उठकर वॉशरूम में चली जाती है और अर्जुन जो रात में काफ़ी देरी से आया था तो अर्जुन इस वक्त गहरी नींद में सो रहा था। कुछ देर बाद चाहत एक अनारकली स्काई ब्लू कलर का सूट पहनकर बाहर आती है। चाहत अपने गीले बालों को सुखाकर अच्छे से तैयार हो जाती है और फिर कमरे से बाहर चली जाती है। चाहत किचन में जाकर ब्रेकफास्ट बनती है और अपने लिए लंच पैक कर लेती है और फिर चाहत अपना पर्स उठाती है और उसमें अपना लंच बॉक्स डालकर घर से निकल जाती है। कुछ देर बाद अर्जुन की भी आंखें खुल जाती है और अर्जुन जब अपने आसपास देखता है तो अर्जुन को चाहत कहीं भी नजर नहीं आती है। शायद चाहत किचन में खाना बना रही होगी, इसीलिए अर्जुन वॉशरूम में चला जाता है। कुछ देर बाद अर्जुन पूरी तरह से तैयार होकर अपने कमरे से बाहर आता है और डाइनिंग टेबल पर आकर बैठ जाता है। एक सर्वेट अर्जुन के लिए खाना सर्वे कर देता है। अर्जुन सर्वेट को देखा है और फिर अपने आसपास देखने लगता है। अर्जुन को चाहत वहां पर भी नजर नहीं आती। अर्जुन अपनी जगह से उठता है और किचन में चला जाता है। अर्जुन को किचन में भी चाहत नहीं मिलती और अब अर्जुन को गुस्सा आने लगता है। अर्जुन एक सर्वेट से चाहत के बारे में पूछता है तो सर्वेट अर्जुन को बताता है, सर मैडम तो सुबह ही घर से बाहर चली गई थी और मैडम अपने लिए टिफ़िन पैक करके लेकर गई थी, तो शायद मैडम शाम को ही घर वापस आएंगे। सर्वेट की बात सुनने के बाद अर्जुन अपने हाथ के इशारे से सर्वेट को जाने के लिए बोल देता है और फिर अपना फ़ोन निकालकर चाहत को कॉल करता है, लेकिन चाहत अर्जुन का फ़ोन उठाती नहीं है और इस बात से अर्जुन को और भी ज़्यादा गुस्सा आने लगता है। अर्जुन बिना कुछ खाए घर से बाहर जाने लगता है, लेकिन तभी अर्जुन को घर में अजीत, गायत्री और शालिनी घर के अंदर आते हुए नजर आती हैं।
अर्जुन को देखकर शालिनी के चेहरे पर चमक आ जाती है और शालिनी मुस्कुराते हुए अर्जुन को देखने लगती है, लेकिन अर्जुन शालिनी को इग्नोर करते हुए वहां से निकल जाता है। अर्जुन ने सिर्फ शालिनी को ही नहीं बल्कि सामने से आ रहे हर एक इंसान को ऐसे इग्नोर कर दिया था जैसे सामने खड़े इंसान उसे दिखाई ही नहीं दिए। जब एक सौ उनतीस इंटीमेसी। अब तक आप लोगों ने पढ़ा। चाहत को कॉल करता है, लेकिन चाहत अर्जुन का फ़ोन उठाती नहीं है और इस बात से अर्जुन को और भी ज़्यादा गुस्सा आने लगता है। अर्जुन बिना कुछ खाए घर से बाहर जाने लगता है, लेकिन तभी अर्जुन को घर में अजीत, गायत्री और शालिनी घर के अंदर आते हुए नजर आती हैं। अर्जुन को देखकर शालिनी के चेहरे पर चमक आ जाती है और शालिनी मुस्कुराते हुए अर्जुन को देखने लगती है, लेकिन अर्जुन शालिनी को इग्नोर करते हुए वहां से निकल जाता है। अर्जुन ने सिर्फ शालिनी को ही नहीं बल्कि सामने से आ रहे हर एक इंसान को ऐसे इग्नोर कर दिया था जैसे सामने खड़े इंसान उसे दिखाई ही नहीं दिए। अब आगे, लेकिन अर्जुन को शेखावत मेंशन में देखकर शालिनी के चेहरे पर स्माइल थी। बेशक अर्जुन शालिनी को इग्नोर करके चला गया था, लेकिन शालिनी अर्जुन को देखकर अपने मन ही मन में कहती है, जितना इग्नोर करना है कर लो अर्जुन सिंह शेखावत, लेकिन अब तो हम फिर से एक ही घर में रहने वाले हैं और इस बार तो तुम्हारी याददाश्त भी जा चुकी है। जैसे झांसी में तुमने मेरी बातों पर विश्वास कर लिया था, मुझे पूरा यकीन है अब भी मैं तुमसे जो भी कहूँगी तुम मेरी बातों पर विश्वास कर लोगे। मानती हूँ मैं तुम्हें चाहत से अलग करना चाहती थी, लेकिन मेरी चालू कामयाब नहीं हुई थी। लेकिन चाहत कब तक मेरे इरादों से बच पाएगी? एक न एक दिन मैं तुम्हारी जिंदगी से चाहत को निकाल फेंकूंगी। तुम सिर्फ मेरे हो अर्जुन सिंह शेखावत, और तुम्हें तो मैं अपना बना कर ही रहूंगी। तुम्हारे बाप से शादी मैंने तुम्हें पाने के लिए की थी, ना कि तुम्हारे बाप का बिस्तर गर्म करने के लिए। एक ना एक दिन तुम्हें मेरा होना ही होगा। इतना बोलकर शालिनी अपने कमरे में चली जाती है। दूसरी तरफ शेखावत कोऑपरेशन। चाहत पहले तो उसे स्टूडियो गई थी क्योंकि चाहत की आज रिकॉर्डिंग थी, इसीलिए चाहत सुबह सुबह सबसे पहले अपना रिकॉर्ड शूट करने गई थी और फिर उसके बाद चाहत शेखावत कॉरपोरेशन आ जाती है। चाहत वॉशरूम में थी। चाहत अपने हाथ धुल रही थी, तभी वॉशरूम का दरवाज़ा खुलता है और एक मॉडल अंदर आती है।
मॉडल ने इस वक्त फोटो शूट वाले कपड़े ही पहन रखे थे। लड़की आईने के सामने खड़ी होकर अपना टचअप करने लगती है। लड़की के स्टाइल से और उसके बॉडी लैंग्वेज से पता चल रहा था लड़की फुल एटीट्यूड से भरी हुई थी और लड़की को अपने मॉडर्न होने पर, अपने खूबसूरत होने पर कुछ ज़्यादा ही घमंड था। लेकिन चाहत को लड़की की हरकतें बड़ी अजीब लग रही थी, लेकिन फिर चाहत अपनी गर्दन ना में हिलाते हुए अपना काम करने लगती है। तभी लड़की चाहत से कहती है, सुनो ज़रा वो टिश्यू पेपर से मेरी ड्रेस को कवर कर दो वरना मेरी ड्रेस खराब हो जाएगी। चाहत पहले तो लड़की को बहुत ही हैरान नज़रों से देखते हैं, लेकिन फिर चाहत टिश्यू पेपर लेकर उसके सामने रख देती है। टिश्यू पेपर को देखकर लड़की चाहते हैं, अरे मैंने कहा था कि मेरी ड्रेस कवर कर दो, टिश्यू पेपर्स को मेरे गले के पास लगा दो वरना मेरी ड्रेस खराब हो जाएगी। चाहत लड़की का चेहरा गुस्से से देखते हैं और फिर लड़की को इग्नोर करके पानी की टंकी खोल देती है, जिस वजह से पानी की कुछ बूंदें उसे लड़की की ड्रेस पर चली जाती है। लड़की गुस्से से चिल्लाकर चाहत से कहती है, ए लड़की तुम पागल हो क्या, मेरी परी ड्रेस खराब कर दी, तुम्हें दिखाई नहीं देता क्या? पता भी है ये ड्रेस कितनी महंगी है, तुम पूरे साल भी इस कंपनी में काम करोगे ना तब भी ऐसी ड्रेस नहीं खरीद पाओगी। लड़की की बातें सुनकर चाहत को गुस्सा आ जाता है और चाहत गुस्से में पानी की टंकी को बंद करती है और लड़की के बिल्कुल सामने खड़ी हो जाती है। तुम जानती हो मैं कौन हूँ? मैं चाहत सिंह शेखावत हूँ, फेमस सिंगर चाहत सिंह शेखावत। मेरे एक सॉन्ग की कमाई पर मैं इस जैसी पचास ड्रेस खरीद सकती हूँ, समझी तुम? और हाँ, अगर मैं चाहूँ तो तुम्हें अभी के अभी इस कंपनी से उठकर बाहर फिकवा सकती हूँ, क्योंकि मैं इस कंपनी के मालिक अर्जुन सिंह शेखावत की बीवी भी हूँ। इसीलिए अगर तुम नहीं चाहती कि मैं तुम्हें इस कंपनी से उठकर बाहर फिकवाऊँ तो अपना एटीट्यूड ज़रा कम करो, समझी तुम? चाहत का गुस्सा और चाहत की बातें सुनकर लड़की की तो जैसे सिटी गुम हो जाती है और लड़की खामोशी से चाहत की बातें सुनती रह जाती है और चाहत गुस्से में एक नज़र उस लड़की को देखते हैं और फिर वॉशरूम से बाहर चली जाती है। अब चाहत गुस्से से अर्जुन के केबिन की तरफ ही जा रही थी, क्योंकि चाहत को अर्जुन पर भी बहुत गुस्सा था। चाहत दरवाज़ा खोलती है और सीधा अर्जुन के केबिन में चली जाती है। चाहत जैसे ही अंदर जाती है तो देखी है वहां पर कुछ विदेशी लोग बैठे हुए थे जो अर्जुन से बातें कर रहे थे, जिसे देखकर चाहत समझ जाती है कि अर्जुन इस वक्त शायद अपने फॉरेन क्लाइंट के साथ बिजी है और उनसे मीटिंग कर रहा है। इतने सारे लोगों को देखकर चाहत को डर लगने लगता है, लेकिन तभी अर्जुन भी चाहत को अपनी गर्दन टेढ़ी करके देखता है और अपनी आंखों के इशारे से ही खुद के पास बुला लेता है।
अर्जुन का इशारा पाकर चाहत अर्जुन के पास से चली जाती है और अर्जुन के बगल में जाकर खड़ी हो जाती है। अर्जुन लोगों को देखते हुए चाहत को इंट्रोड्यूस करते हुए कहता है, She is my wife and all the things in the contract have been cleared, so the meeting ends here. I want to spend some time with my wife, so please excuse us. Arjun की बातें सुनकर सभी लोग अर्जुन के केबिन से चले जाते हैं। सभी लोगों के जाते ही अर्जुन चाहत का हाथ पकड़कर उसे खींचकर अपनी गोद में बैठा लेता है। अर्जुन के एकदम से ऐसा करने से चाहत एकदम हैरान हो जाती है और अर्जुन की गोद से उठने की कोशिश करने लगती है तो अर्जुन और भी कस के चाहत को पकड़ लेता है। चाहत अर्जुन से कहती है, क्या कर रहे हैं, छोड़िए मुझे, ये आपका घर नहीं ऑफिस है और ये आपका केबिन है, यहाँ पर लोग आते जाते हैं, मुझे पता है ये ऑफिस है, घर नहीं, और ये मेरा केबिन है और मेरे केबिन में बिना मेरी इजाज़त के कोई नहीं आ सकता, समझी तुम, हर कोई तुम्हारी तरह मैनरलेस नहीं होता। अर्जुन की बातें सुनकर चाहत गुस्से से कहती है, आपके कहने का क्या मतलब है, मेरे अंदर मैनर्स नहीं है? आप मुझे बदतमीज कह रहे हैं, भला मैं आपके साथ क्या बदतमीजी करी है? अर्जुन चाहत की किसी भी बात का जवाब नहीं देता, बल्कि चाहत को अपनी गोद में उठा लेता है और चाहत को अपने अपार्टमेंट की तरफ ले जाने लगता है। गुस्से से अर्जुन से छूटने की कोशिश कर रही थी, लेकिन अर्जुन की पकड़ और भी ज़्यादा टाइट हो रही थी। अर्जुन चाहत को अपने अपार्टमेंट में लेकर आता है और सीधा रूम में ले जाकर बिस्तर पर पटक देता है और चाहत के ऊपर आते हुए कहता है, गलतियां तो तुम बहुत करती हो, लेकिन कल रात से तुमने बहुत सारी गलतियां करी है। तुम्हारी पहली गलती तुम मेरे आने से पहले ही सो चुकी थी। तुम्हारी दूसरी गलती मेरे जागने से पहले तुम बिस्तर से जा चुकी थी, जबकि मैंने तुमसे कहा था कि जब तक मैं सोकर ना उठो तुम बिस्तर नहीं छोड़ सकती, लेकिन तुमने मेरी बात नहीं। तुम्हारी तीसरी गलती बिना मुझे इन्फॉर्म किया तुम्हारा सुबह सुबह ही कहीं चले जाना और अब बिना परमिशन के मेरे केबिन में आना, अब इतनी सारी गलतियां की पनिशमेंट तो मिलेगी ना। अर्जुन की बातें सुनकर चाहत हैरान और परेशानी वाले भाव अपने चेहरे पर लाकर कहती है, पनिशमेंट कैसी पनिशमेंट? लेकिन चाहत आगे की बात पूरी नहीं कर पाती क्योंकि अर्जुन चाहत के होठों पर अपने होंठ रख देता है और चाहत को फोर्सफुली किस करने लगता है। अर्जुन चाहत के होठों को स्मूच करते हुए अपने होठों में दबाकर खींच रहा था और चाहत के होठों का रस पी रहा था।
अर्जुन के हाथ चाहत के पूरे शरीर पर चलने लगे थे। अर्जुन चाहत के गले से दुपट्टे को हटाकर बिस्तर के एक तरफ फेंक देता है और फिर चाहत के होठों को छोड़कर चाहत की गर्दन को चूमने लगता है। अर्जुन की जैसे जैसे हरकतें बढ़ रही थी वैसे वैसे चाहत की सांस भी गहरी हो रही थी। अर्जुन चाहत की गर्दन पर अपने दांतों को धंस देता है और चाहत के मुंह से हल्की सी आह निकल जाती है। अर्जुन एकदम से चाहत के ऊपर से उठता है और चाहत का हाथ पकड़कर चाहत को भी बिस्तर पर बैठा देता है। चाहत जब तक समझ पाती तब तक अर्जुन चाहत की कुर्ती को निकाल देता है और चाहत हैरानी से अर्जुन को देखते रह जाती है। अर्जुन फिर से चाहत को बिस्तर पर गिरा देता है और पूरी तरह से चाहत पर हावी हो जाता है। और फिर अर्जुन और चाहत के कपड़े बिस्तर से नीचे जमीन पर गिरे हुए थे और दोनों के बदन सिर्फ एक चादर से ढके हुए थे। अर्जुन चाहत के उभार लाल कर चुका था और अभी भी अर्जुन अपने दोनों हाथों से चाहत के उभरे को मसल रहा था और चाहत के पेट पर अपनी निशानी छोड़ रहा था। कमरे की सारी लाइट बंद थी। दिन में भी कमरे में पूरा अंधेरा था। बस लैंप की हल्की पीली रोशनी कमरे में उजाला कर रही थी। अर्जुन चाहत के ऊपर आता है और चाहत के होठों पर अपने होंठ रख देता है और फिर अर्जुन अपनी घुटने की मदद से चाहत के दोनों पैरों को खोलता है और चाहत के अंदर धीरे धीरे समा जाता है। और फिर चाहत की सिसकियां पूरे कमरे में घुसने लगती है और अर्जुन अपनी रफ्तार को और भी तेज कर देता है। चाहत और अर्जुन दोनों के ही जिस्म पसीने से भीगे हुए थे, लेकिन आधे घंटे तक तो चाहत एंजॉय करती है और फिर उसके बाद चाहत पूरी तरह से सेटिस्फाई हो जाती है। और अब चाहत अर्जुन के रुकने का इंतजार करने लगती है और धीरे धीरे चाहत का दर्द बढ़ रहा था। जब चाहत से बर्दाश्त नहीं होता तो चाहत अपने दर्द को बर्दाश्त करते हुए अर्जुन से अपनी दर्द भरी आवाज़ में कहती है, सर अब रुक जाए ना, हम ऑफिस में हैं तो आपको लोग आपका इंतजार कर रहे होंगे, आपको काम भी होगा ना। अर्जुन भी गहरी सांस लेते हुए कहता है, जिसे इंतजार करना है करता रहे और काम भी हो ही जाएगा। और इतना बोलकर अर्जुन चाहत के होठों को अपने होठों में भर लेता है और चाहत के होठों को स्मूच करने लगता है। और चाहत बेचारी कुछ नहीं कर पाती और अर्जुन अपनी मूवमेंट को और भी फास्ट कर देता है। ढाई घंटे बाद अर्जुन रुकता है और चाहत के बराबर में लेट जाता है। चाहत पूरी तरह से थक चुकी थी, इसीलिए जैसे ही अर्जुन चाहत को छोड़ता है, चाहत नींद के आगोश में चली जाती है।
च एक सौ तीस कार्तिक ने रोकी अर्जुन की गाड़ी। अब तक आप लोगों ने पढ़ा। सर अब रुक जाए ना, हम ऑफिस में हैं तो आपको लोग आपका इंतजार कर रहे होंगे, आपको काम भी होगा ना। अर्जुन भी गहरी सांस लेते हुए कहता है, जिसे इंतजार करना है करता रहे और काम भी हो ही जाएगा। और इतना बोलकर अर्जुन चाहत के होठों को अपने होठों में भर लेता है और चाहत के होठों को स्मूच करने लगता है। और चाहत बेचारी कुछ नहीं कर पाती और अर्जुन अपनी मूवमेंट को और भी फास्ट कर देता है। ढाई घंटे बाद अर्जुन रुकता है और चाहत के बराबर में लेट जाता है। चाहत पूरी तरह से थक चुकी थी, इसीलिए जैसे ही अर्जुन चाहत को छोड़ता है, चाहत नींद के आगोश में चली जाती है। अब आगे अर्जुन ने चाहत को अच्छे से बिस्तर पर लेट आया और उसे ब्लैंकेट से कर कर दिया था और खुद वॉशरूम में चला गया था। कुछ देर बाद अर्जुन शावर लेकर आता है और अपने अलमारी से दूसरे कपड़े पहनकर पूरी तरह से तैयार हो जाता है और वापस से अपने केबिन में आ जाता है और काम करने लगता है। दूसरी तरफ अक्षय और सिम्मी एक घर के बाहर खड़े थे। जाहिर सी बात थी, ये घर सिम्मी का था। सिम्मी और अक्षय इस वक्त सिमी के घर के बाहर खड़े थे और सिम्मी अक्षय से अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन अक्षय सिम्मी का हाथ छोड़ ही नहीं रहा था। सिम्मी अपना हाथ छुड़ाने हुए अक्षय से कहती है, सर प्लीज़ मेरा हाथ छोड़िए, हम इस वक्त रोड पर खड़े हैं और आसपास के सभी लोग मुझे बहुत अच्छे से जानते हैं, अगर उन्होंने देख लिया तो वो मेरे बारे में क्या सोचेंगे। मैंने तो आपसे कहा था कि आप रहने दीजिए, मैं खुद ही घर चली जाऊंगी, लेकिन आपने जिद करी मुझे घर तक छोड़ने की और अब आप घर तक पहुंच गए हैं। आपने मुझे छोड़ दिया है तो अब आप जाए ना सर, मैं नहीं चाहती कि अभी आपके बारे में मेरे घर पर पता चल, मैं सही मौका देखकर उन्हें आपके बारे में बता दूंगी। प्लीज़ सर अभी आप यहाँ से जाए, मैं कल आपसे ऑफिस में मिलती हूँ, प्लीज़ सर जाए ना। अक्षय का मन बिल्कुल भी नहीं कर रहा था सिम्मी को छोड़कर जाने का, लेकिन सिम्मी के इतना रिक्वेस्ट करने पर अक्षय भी मान जाता है और ना चाहते हुए वहां से जाने के लिए तैयार हो जाता है। अक्षय जाते वक्त सिम्मी को गले लगाने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन सिम्मी जैसे ही अक्षय को हाथ फैलते हुए अपनी तरफ आते हुए देखते हैं तो उसकी आंखें हैरानी से बड़ी हो जाती है और सिम्मी अक्षय के सीने पर हाथ रखकर उसे धक्का देते हुए कहती है, सर क्या कर रहे हैं, पागल तो नहीं हो गए? आपका दिमाग ठिकाने पर तो है। मैं यहाँ आपको खुद से दूर रख रही हूँ, आपके यहाँ से जाने के लिए बोल रही हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहती कि कोई भी हमें ऐसे देखे और आप यहाँ पर मुझे सबके सामने गले मिलना चाहते हैं। क्यों मेरी प्रॉब्लम्स को बढ़ा रहे हैं सर, प्लीज़ जाए यहाँ से। सिम्मी इस तरह धक्का देने पर और सिमी की बातें सुनकर अक्षय को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। अक्षय को सिमी पर गुस्सा आ जाता है और अक्षय बिना सिम्मी से कुछ कहे गुस्से में गाड़ी का दरवाज़ा खोलता है, ड्राइविंग सीट पर बैठ जाता है और गाड़ी को स्टार्ट करके वहां से बहुत ही तेज रफ्तार के साथ निकल जाता है। अक्षय का ऐसा रिएक्शन देखकर सिम्मी को भी रिलायंस होता है कि शायद उसने अभी अभी कुछ गलत बोल दिया, उसे अक्षय से ऐसी बात नहीं करनी चाहिए थी। दूसरी तरफ मोंटी भी रिकी को घर छोड़ने उसके घर गया था और मोंटी और रिंकी इस वक्त रिंकी के कमरे में थे और रिंकी गुस्से में मोंटी को घूर रही थी और मोंटी बड़े ही आराम से रिंकी के बेड पर बैठा हुआ था। रिंकी गुस्से में मोंटी से कहती है, अब क्या पूरी रात यहीं पर रहने का इरादा है? घर नहीं जाना तुम्हें जो इतनी आराम से मेरे बिस्तर पर बैठे हुए हो, जाओ यहाँ से। रिंकी की बातें सुनकर मोंटी की आईब्रो आपस में जुड़ जाती है और मोंटी रिंकी से कहता है, तुम मुझे भाग रही हो, तुम्हें नहीं लगता जल्द ही हम दोनों एक दूसरे से शादी करने वाले हैं तो तुम्हें थोड़ा तमीज और तहजीब से मुझसे बात करनी चाहिए और अगर मैं यहाँ रात में रुक भी जाता हूँ तो इसमें क्या प्रॉब्लम है? आखिर बहुत जल्द मैं तुम्हारा पति बनने वाला हूँ, उसके बाद तो हमें एक ही कमरे में एक ही बिस्तर पर रहना होगा, क्यों ना अभी से आदत डाली जाए। शादी होने वाली है, हुई नहीं है। जब शादी हो जाएगी तब मैं तुम्हारे साथ एक कमरे में भी रहूंगी और तुम्हारे साथ एक बिस्तर पर सोऊंगी भी। मेरे पापा तुम्हारे साथ मुझे कहीं भी जाने की आज़ादी देते हैं क्योंकि उन्हें मुझ पर भरोसा है। मैं शादी से पहले कुछ भी गलत नहीं करूंगी और अगर अभी पापा घर आ जाए और इस तरह से तुम्हें मेरे साथ मेरे ही कमरे में देखेंगे तो उन्हें अच्छा नहीं लगेगा, इसीलिए तुम्हें यहाँ से जाना होगा और वो भी पापा के आने से पहले। और इतना बोलकर रिंकी मोंटी का हाथ पकड़ती है और उसे बिस्तर से उठने के लिए खींचने लगते हैं, लेकिन मोंटी एक इंच भी नहीं हिल रहा था। रिंकी की ऐसी हरकतों पर मोंटी को बहुत हंसी आ रही थी। मोंटी मुस्कुराते हुए रिंकी से कहता है, अच्छा ठीक है, तुम नहीं चाहती कि मैं तुम्हारे साथ तुम्हारे घर में रहूं तो कोई बात नहीं, मैं यहाँ से चला जाता हूँ, लेकिन मेरी एक शर्त है, उसके बाद ही मैं यहाँ से जाऊँगा। अगर तुम मेरी शर्त मानने के लिए तैयार हो तो। मोंटी की बातें सुनकर रिकी को कुछ गड़बड़ लगती है और रिंकी अपनी आंखें छोटी करके मोंटी को घूरने लगती है।
मोंटी, ऐसे मत देखो मेरी जान, वरना मैं खुद पर कंट्रोल नहीं कर पाऊंगा और फिर तुम्हारे पापा हमें सिर्फ एक रूम में ही नहीं बहुत कुछ ऐसा देख लेंगे जो उन्हें अच्छा नहीं लगेगा। रिंकी अपने सीने पर हाथ बांधते हुए गुस्से से कहती है, क्या शर्त है तुम्हारी, बताओ जल्दी। रिंकी की बातें सुनकर मोंटी के चेहरे पर एक शैतानी मुस्कान आ जाती है और मोंटी बिस्तर से खड़ा होकर रिंकी के पास आता है तो रिंकी अपने कदम पीछे लेने लगती है, लेकिन मोंटी अपने कदमों को नहीं रोकता और फिर ऐसे ही रिंकी दीवार से लग जाती है और उसके पास पीछे जाने के लिए कोई रास्ता नहीं बचता और मोंटी बिल्कुल रिंकी के सामने जाकर खड़ा हो जाता है। मोंटी रिंकी के होठों की तरफ देखते हुए कहता है, I want two long deeply passionate kiss. Rinki Monty की बातें सुनकर अपनी आंखें छोटी करते हुए मोंटी को देखते हैं और फिर गुस्से में कुछ कहने ही वाली होती है और मोंटी रिंकी के चेहरे को देखकर समझ गया था कि अब रिंकी उस पर भड़काने वाली है, इसीलिए मोंटी रिंकी को कुछ कहने का मौका ही नहीं देता और अपने होठ रिंकी के होठों पर रख देता है। रिंकी की आंखें हैरानी से बड़ी हो जाती है और मोंटी बिल्कुल पैशनेट होकर रिंकी के होठों को चूमने लगता है। दूसरी तरफ अपार्टमेंट में शाम के साढ़े सात बज चुके थे। चाहत की आंखें भी धीरे धीरे खोलना लगती है। चाहत अपनी आंखें खोलकर देखती है तो इस वक्त चाहत अर्जुन के अपार्टमेंट थी। चाहत धीरे से बैठ जाती है। चाहत को अपने पेट में दर्द महसूस होता है। चाहत अपने पेट को सहलाते हुए गुस्से से मन में कहती है, भूखे भेड़िए की तरह टूट करते हैं, ना दिन देखते हैं ना रात, बस इन्हें तो मौका मिलना चाहिए और एक बार शुरू होते हैं तो रुकने का नाम नहीं लेते। इतना बोलकर चाहत अपना पेट और कमर को सहलाते हुए धीरे धीरे बिस्तर से खड़ी होती है और चादर को अपनी सीने तक लपेटकर वॉशरूम में चली जाती है। थोड़ी देर बाद चाहत एक हॉट शावर लेकर बाहर आती है और अलमारी में से कपड़े निकालकर पहन लेती है। चाहत कमरे से बाहर जाने के लिए कमरे का दरवाज़ा खोलने वाली ही होती है कि तभी दरवाज़ा एकदम से खुल जाता है। दरवाजे पर अर्जुन खड़ा था। अर्जुन चाहत को देखकर कहता है, अच्छा हुआ तुम उठ गई और रेडी भी हो गई, चलो घर चलते हैं। अर्जुन की बात सुनकर चाहत भी अपनी गर्दन हाँ में हिला देती है और फिर चाहत अर्जुन के साथ कंपनी से बाहर निकल जाती है। अर्जुन और चाहत दोनों ही गाड़ी में बैठते हैं और घर की तरफ निकल जाते हैं।
अर्जुन और चाहत आराम से बैठे हुए थे। अर्जुन अपने लैपटॉप पर कुछ काम कर रहा था और खिड़की से बाहर देख रही थी और तभी उनकी गाड़ी अचानक से रुक जाती है। अर्जुन ड्राइवर की तरफ देखा है तो ड्राइवर गले में आए पानी को पीते हुए कहता है, सर किसी ने हमारी गाड़ी के आगे आकर अपनी जीप को रोक दिया है। ड्राइवर की बात पर चाहत भी खिड़की से बाहर देखी है कि किसने अगर गाड़ी को रोका है और सामने खड़ी जीप को देखकर चाहत की आंखें हैरानी से बड़ी हो जाते हैं और तभी उसे गाड़ी में से कार्तिक निकलकर बाहर आता है। च एक सौ इकतीस चाहत का कार्तिक के साथ जाना। अब तक आप लोगों ने पढ़ा। चाहत अर्जुन के साथ कंपनी से बाहर निकल जाती है। अर्जुन और चाहत दोनों ही गाड़ी में बैठते हैं और घर की तरफ निकल जाते हैं। अर्जुन और चाहत आराम से बैठे हुए थे। अर्जुन अपने लैपटॉप पर कुछ काम कर रहा था और खिड़की से बाहर देख रही थी और तभी उनकी गाड़ी अचानक से रुक जाती है। अर्जुन ड्राइवर की तरफ देखा है तो ड्राइवर गले में आए पानी को पीते हुए कहता है, सर किसी ने हमारी गाड़ी के आगे आकर अपनी जीप को रोक दिया है। ड्राइवर की बात पर चाहत भी खिड़की से बाहर देखी है कि किसने अगर गाड़ी को रोका है और सामने खड़ी जीप को देखकर चाहत की आंखें हैरानी से बड़ी हो जाते हैं और तभी उसे गाड़ी में से कार्तिक निकलकर बाहर आता है। अब आगे अर्जुन और चाहत शेखावत मेंशन जा रहे थे। अर्जुन गाड़ी में बैठा हुआ अपने लैपटॉप पर काम कर रहा था और चाहत गुस्से से अर्जुन को घूर रही थी क्योंकि चाहत को अपने पेट में और अपने लोअर पार्ट में दर्द हो रहा था। चाहत गुस्से में अर्जुन को देख रही थी कि अर्जुन कैसे आराम से बैठा हुआ अपना काम कर रहा है। आखिर चाहत गुस्से से इरिटेट होकर खिड़की के बाहर देखने लगती है। चाहत खिड़की के बाहर देखते हुए गुस्से में अपने मन में कहती है, इन्हें तो मेरी कोई फिक्र ही नहीं है, इन्हें बस अपना काम दिखाई देता है। एक बार भी इन्होंने मुझे नहीं पूछा कि मैं ठीक हूँ या नहीं। मैंने तो सोचा था कि उनकी याददाश्त चली गई है तो मैं अब आराम से रहूंगी, ये अपने घर में खुश रहेंगे और मैं अपने घर में खुश रहूंगी। याददाश्त जाने के बाद कम से कम यह मुझ पर हुक्म नहीं चलाएंगे और ना ही मेरे करीब आएंगे। बस इनके साथ फिर से मेरा बॉस और एम्प्लॉयर वाला रिश्ता रहेगा। लेकिन नहीं, भगवान को मेरी खुशी तो अच्छी ही नहीं जाती। तभी तो सबसे पहले इन्हें और कुछ नहीं पता चला, सबसे पहले पता चला कि मैं इनकी बीवी हूँ और जब से इन्हें पता चला है कि मैं इनकी बीवी हूँ तब से इन्होंने मेरा जीना हराम कर रखा है।
ना रात में चैन लेते हैं और ना ही दिन में चैन की सांस लेने देते हैं। चाहत खिड़की से बाहर देखते हुए अपने मन की भड़ास निकल रही थी कि तभी कार्तिक अपने दोस्तों के साथ एक चाय की टपरी पर बैठा हुआ था। तभी कार्तिक की एक दोस्त की नज़र चाहत पर चली जाती है और कार्तिक का दोस्त कार्तिक से कहता है, कार्तिकी वो देख तेरी नाजायज़ बहन अर्जुन सिंह शेखावत के साथ कहीं जा रही है। तुझे पता अर्जुन सिंह शेखावत की याददाश्त जा चुकी है और अर्जुन सिंह शेखावत सब कुछ भूल चुका है। कार्तिक अपने चेहरे पर सवालिया भाव लाकर अपने दोस्त को देखते हुए कहता है, क्या तुम सच बोल रहे हो? अर्जुन सिंह शेखावत सब कुछ भूल चुका है और कोई उसे याद दिलाने की कोशिश नहीं कर रहा। मेरा मतलब है, अगर अर्जुन सिंह शेखावत सब कुछ भूल चुका है तो धीरे धीरे उसे सब लोग याद दिलाने की कोशिश कर रहे होंगे ना उसकी पुरानी यादों को। कार्तिक का दोस्त, अरे नहीं, डॉक्टर ने मना किया है अर्जुन सिंह शेखावत को कुछ भी उसकी पुरानी जिंदगी के बारे में बताने के लिए। उन्होंने कहा है कि धीरे धीरे अर्जुन की याददाश्त खुद वापस आ जाएगी और अगर अर्जुन अपने दिमाग पर ज़्यादा जोर डालेगा तो अर्जुन को प्रॉब्लम हो सकती है। अपने दोस्त की बात सुनकर कार्तिक के चेहरे पर एक जहरीले मुस्कान आ जाती है और कार्तिक अपने सभी दोस्तों से कहता है, तो फिर चलो इस नाजायज़ लड़की को सबक सिखाया जाए। इसने मेरे साथ जो किया है आज मैं उसका पूरा सूट सहित बदला लूंगा। और फिर सभी लोग कार्तिक के जीप में बैठ जाते हैं और कार्तिक अपनी जीप को हवा की तेज रफ्तार से अर्जुन की गाड़ी के पीछे लगा देता है और अर्जुन की गाड़ी के सामने जाकर गाड़ी को रोक देता है। अचानक से किसी की गाड़ी को सामने देखकर ड्राइवर जल्दी से गाड़ी के ब्रेक मारता है और अचानक गाड़ी रुकने से अर्जुन ड्राइवर को गुस्से से देखते हुए कहता है, ये कैसे गाड़ी चला रहे हो, तो गाड़ी चलाना भूल गए हो क्या? अर्जुन को गुस्से में देखकर ड्राइवर अपने गले में आए पानी को पीते हुए कहता है, सर वह अचानक से किसी ने हमारी गाड़ी के सामने आकर गाड़ी रुकती है, इसीलिए मुझे इमरजेंसी ब्रेक लगाना पड़ा, सॉरी। ड्राइवर की बात सुनकर अर्जुन की आईब्रो आपस में जोड़ जाती है और चाहत भी है ड्राइवर की बात सुनकर गाड़ी के बाहर देखने लगती है। गाड़ी के बाहर कार्तिक की जीप को देखकर चाहत पहचान जाती है कि यह कार्तिक की जीप है। कार्तिक को ऐसे अचानक से सामने आता हुआ देखकर चाहत की आंखें हैरानी से बड़ी हो जाती है और चाहत को अंदर ही अंदर डर भी लगने लगता है। चाहत कार्तिक को देख रही थी कि तभी चाहत को गाड़ी का दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ आती है। चाहत जल्दी से अपनी बगल में देखती है तो अर्जुन गाड़ी के बाहर निकल चुका था और अब कार्तिक और अर्जुन अपने आमने सामने खड़े चाहत भी जल्दी से गाड़ी के बाहर आती है, लेकिन चाहत की इतनी हिम्मत नहीं हो रही थी कि चाहत कार्तिक और अर्जुन के पास जा सके, लेकिन फिर भी चाहत धीरे धीरे कदमों से अर्जुन के पास जाती है। चाहत को पसीना आने लगा। चाहत धीरे से चलकर अर्जुन के पीछे खड़ी हो जाती है और कार्तिक अपनी गहरी नज़रों से चाहत को देखते हुए कहता है, क्या बताऊं जीजा जी, जब से चाहत गई है मेरी माँ तो ठीक से खाना पीना ही भूल गई है। मेरी माँ बहुत ही याद करती है चाहत को और चाहत से एक बार मिलना चाहती है। मेरी आपसे हाथ जोड़कर विनती है, एक बार चाहत को हमारे घर भेज दीजिए, बस आज रात के लिए भेज दीजिए। कल सुबह मैं खुद ही चाहत को आपके घर छोड़ जाऊंगा। अगर एक रात चाहत हम सबके साथ बिताएगी तो हमें भी बहुत अच्छा लगेगा और चाहत को भी बहुत अच्छा लगेगा। इतने टाइम बाद अपने परिवार से मिलकर आखिर कौन सी बेटी अपने घर वालों को, अपने मायके को याद नहीं करती है। चाहत को भी तो अपने मायके वालों की याद आती होगी ना। देखिए कैसे मुंह उतर गया है बेचारी का मुझे देखकर। कार्तिक की बात सुनकर अर्जुन चाहत की तरफ देखा है तो चाहत डर की वजह से अपना चेहरा नीचे झुकाकर खड़ी थी। चाहत अर्जुन से कुछ कह भी नहीं सकती, क्योंकि चाहत को कार्तिक का डर था। पता नहीं किस बात को किस तरीके से अर्जुन के सामने रख देता और अर्जुन अपने दिमाग पर जोर डालने लगता और अर्जुन की तबीयत खराब हो सकती थी। इसीलिए चाहत बस अपने मन में प्रार्थना कर रही थी कि अर्जुन चाहत को कार्तिक के साथ जाने से मना कर दे। चाहत को देखने के बाद अर्जुन कार्तिक को देखते हुए एकदम सपाट लहजे में कहता है, अगर तुम्हारा परिवार चाहत को इतना ही याद करता है तो तुम घर पर आ सकते हो चाहत से मिलने के लिए, लेकिन चाहत कहीं नहीं जाएगी। अर्जुन की बात सुनकर चाहत एकदम से राहत की सांस लेती है और कार्तिक अर्जुन की बात सुनकर कुछ देर के लिए खामोश हो जाता है। लेकिन फिर कार्तिक अपनी दूसरी चाल चलते हुए कहता है, ठीक है, अगर आप नहीं चाहते कि चाहत हमारे घर आए तो कोई बात नहीं, वैसे भी आप चाहते हैं, आपका हुक्म तो हमें भी मानना पड़ेगा क्योंकि हम लड़की वाले हैं। लेकिन क्या एक भाई को इतनी इजाज़त तो मिल सकती है कि वह अपनी बहन से एक बार अच्छे से मिल सके। आखिर इतने दिनों बाद मैं अपनी बहन को देख रहा हूँ, मेरा भी दिल करता है अपनी बहन को देखने का, उससे मिलने का, उससे बातें करने का। लेकिन अब तो चाहत अपने ससुराल जा चुकी है, मैं बार बार तो चाहत के घर नहीं आ सकता। लेकिन क्या अभी मैं चाहत से अच्छे से मिल सकता हूँ, एक बार अपनी बहन को गले लगा सकता हूँ? अर्जुन कुछ देर तक कार्तिक की बातों को सोचता है और फिर कार्तिक से कहता है, ठीक है, तुम चाहत से मिल सकते हो, लेकिन उसे गले नहीं लगा सकते।
इतनी इजाज़त मैं किसी को नहीं दी है। और इतना बोलकर अर्जुन चाहत और कार्तिक के बीच में से हट जाता है। कार्तिक गहरी नज़रों से चाहत को देखते हुए चाहत के करीब आता है। कार्तिक अपनी आंखों में मगरमच्छ के आंसू लिए चाहत के पास आता है और चाहत के दोनों हाथों को पकड़कर कहता है, मेरी बहन, मैंने तुझे कितना याद किया तो नहीं जानती, घर पर सब लोग कितना तुझे याद करते हैं। और इतना बोलकर कार्तिक चाहत के करीब जाता है और धीरे से चाहत के कान में कहता है, अगर अपनी माँ को सही सलामत देखना चाहती है तो चुपचाप मेरे साथ चल, समझा अपने पति को कि तुझे मेरे साथ जाने दे, वरना तेरी माँ कल सुबह का सूरज नहीं देख पाएगी। चाहत हैरानी से कार्तिक को देखने लगती है। चाहत को कार्तिक की आंखों में मक्कारी साफ नजर आ रही थी और अब चाहत को अपनी माँ की फिक्र होने लगी थी। चाहत की आंखों से आंसू बहने लगे थे। चाहत गहरी सांस लेती है और अपने आंसुओं को पूछते हुए अर्जुन की तरफ पलट जाती है और अर्जुन से रिक्वेस्ट करते हुए कहती है, सर प्लीज़, बस आज रात की ही तो बात है, जाने दीजिए ना, मेरा बहुत मन कर रहा है अपनी माँ से मिलने का, अपनी मामी से मिलने का, बस आज रात के लिए जाने दीजिए, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है सर, प्लीज़ एक रात के लिए मुझे अपनी माँ से मिलने दीजिए। माँ का जिक्र सुनते ही अर्जुन के दिल में भी एक दर्द सा उठता है और अर्जुन की आंखों में न जाने कितने जज्बात उभर आते हैं। और चाहत की आंखों की नमामी देखकर अर्जुन जज्बात में बहते हुए कहता है, अगर तुम अपनी माँ से मिलना चाहती हो तो ठीक है, तुम जा सकती हो। अर्जुन की परमिशन मिलते ही कार्तिक के चेहरे पर एक जहरीले मुस्कान आ जाती है और चाहत का दिल शीशे की तरह टूट जाता है।